हेलो, नमस्कार किसान साथियों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे ही होंगे। किसान साथियों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। किसान साथियों, आप लोगों को तो पता ही होगा कि जब रस चूसक कीटों का प्रकोप होता है हमारे फसलों में तो हम लोगों को कितना हानि देखने के लिए मिल जाता है। पौधों का विकास रुक जाता है, फूल पत्तियाँ अच्छे से भोजन नहीं बना पाती है, जिससे उत्पादन में बहुत ज़्यादा कमी आता है, फल फूल बहुत कम लगते हैं, जिससे किसानों को भारी मात्रा में नुकसान देखने को मिलता है। तो इन सब नुकसान से हम लोग कैसे बचें, रस चूसक कीटों को कैसे बहुत आसानी से कंट्रोल करें, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा कीटनाशक लेकर आया हूँ जिसका प्रयोग यदि आप लोग अपने खेतों में करेंगे तो, तो आप लोगों को बहुत ही तगड़ा रिजल्ट मिलने वाला है और आप लोग रिजल्ट देखकर खुश हो जाएंगे। तो ये वाला जो कीटनाशक है वो केवल एक प्रकार के रस चूसक कीट को कंट्रोल नहीं करता है, बल्कि पांच प्रकार के रस चूसक कीट भी आ जाएंगे तो भी उनको कंट्रोल कर लेगा बहुत आसानी से चुटकियों में। तो किसान साथियों, कौन सा है वो कीटनाशक जिसके बारे में मैं बातचीत कर रहा हूँ? तो किसान साथियों, आप लोगों को बता ही देता हूँ, वो है यूपीएल कंपनी का ulala insecticide. बहुत ही ज़्यादा फेमस भी है और काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट भी मिलता है। तो आज हम लोग इसी के बारे में पूरे डिटेल के साथ जानेंगे, कौन-कौन से कीटों को ख़त्म करता है, कितना इसका प्राइस है, डोज कितना लेना है, कौन-कौन से फसलों पर स्प्रे करना है, कौन-कौन सी सावधानियां बरतना है और कौन-कौन सा इसका विशेषता है, सब कुछ हम लोग ए टू जेड बात करने वाले हैं इसके बारे में। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे भी अच्छा अच्छा वीडियो आप लोगों को चैनल पर मिलता रहेगा। किसान साथियों, ulala insecticide में टेक्निकल कंटेंट की बात करें तो फ्लोनिकामिड 50% डब्ल्यू जी फॉर्म में मौजूद होता है, यानी कि वेटेबल ग्रैनुलेस फॉर्म में, यानी कि दानेदार कण के रूप में यह मौजूद होता है। और बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन की, तो इसमें सिस्टेमिक प्लस ट्रांसलेमिनर एक्शन मौजूद होता है। ट्रांसलेमिनर एक्शन बोलूँ तो आप लोगों को बता दूं कि इसका छिड़काव यदि आप लोग अपने फसलों में करेंगे तो पत्तियों के नीचे जो भी कीट रहेंगे उन तक भी दवा आसानी से पहुंच जाएगा, जिससे वो कहीं भी छुपे रहें पौधों में आसानी से ख़त्म हो जाएंगे। अब किसान साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से कीटों को यह मुख्य रूप से कंट्रोल करता है। तो यह बहुत से प्रकार के रसचूसक कीटों को कंट्रोल करता है। जैसे कि आप लोगों को बता दूं तो यह मुख्य रूप से aphids, jussids, thrips, सफ़ेद मच्छर, हरा मच्छर, brown plant hopper, white back plant hopper को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। और मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो यह कीट के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, जिससे कीट की मौत हो जाती है। और यदि किसान साथियों इसके रिजल्ट टाइम की बात करें तो आप लोगों को रिजल्ट थोड़ा कम दिन तक देखने के लिए मिलेगा, सात से दस दिन तक आप लोगों को इसका अच्छा रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएगा।
अब किसान साथियों, हम लोग बात कर लेते हैं कि इसको हम लोग कौन-कौन से फसलों में प्रयोग कर सकते हैं। तो इसको बहुत सारे सब्जी वर्गीय और अनाज वर्गीय फसलों में भी इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को बता दूं तो कपास, धान, चना, मक्का, गन्ना, अरहर, सोयाबीन, मूंग, बरबट्टी, बैगन, पत्ता गोभी, मिर्च और अन्य सभी सब्जी वर्गीय फसलों में हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब किसान साथियों, हम लोग इसके डोज के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका डोज आप लोगों को बहुत ज़्यादा लेना नहीं रहता है, पाँच से छः ग्राम पंद्रह लीटर पानी में लेना रहता है और लगभग पचास से साठ ग्राम एक एकड़ में आप लोगों को स्प्रे करना रहता है। इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं किसान साथियों, तो साठ ग्राम का पैक आप लोगों को लगभग पाँच सौ से छः सौ रुपये पड़ सकता है और एक सौ पचास ग्राम का पैक आप लोगों को लगभग चौदह सौ से पंद्रह सौ रुपये पड़ जाएगा। ये तो हो गई किसान साथियों इसके प्राइस और डोज के बारे में बातचीत। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि इसका क्या-क्या विशेषता मिलता है यदि इसका स्प्रे हम लोग अपने फसलों में करते हैं। तो बहुत सारे विशेषताएं हैं, आप लोग स्क्रीन में देख सकते हैं। जैसे कि पहला फायदा आप लोग देख सकते हैं, aphids, jussid, thrips, सफ़ेद मच्छर, हरा मच्छर, brown plant hopper, white back plant hopper को अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। उपज में वृद्धि के लिए सहायक है, फसल को मजबूती भी देता है, फसल को सुरक्षा प्रदान करता है, पौधे का विकास करने में सहायता करता है, फसल को हरी भरी रखने में मदद करता है, पौधों को रोगों से लड़ने में मदद करता है, फल फूलों की ड्रॉपिंग को भी कम करता है। हाँ तो किसान साथियों, आज के इस वाले वीडियो में आप लोगों को बताया कि आप लोग यूपीएल के ulala insecticide के द्वारा कैसे रसचूसक कीटों को बहुत ही आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। तो आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नीचे प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ, और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।